10 से 15 साल पुराने ओल्ड व्हीकल दिल्ली एनसीआर में यूज़ करना अब इलीगल हो गया है। और अब नए रूल्स के हिसाब से चाहे आपकी कार की फिटनेस 10 या 15 साल से भी ज़्यादा के लिए वैलिड है या फिर कार दूसरे स्टेट में रजिस्टर्ड ही क्यों ना हो, उसे भी दिल्ली एनसीआर में चलाना अलाउड नहीं है। और दूसरा रीज़न ईवी कन्वर्जन का ये है, जो पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो आज बात करेंगे ईवी कन्वर्जन के बारे में और ईवी कन्वर्जन कहाँ से करवाना चाहिए और कैसे करवाना चाहिए, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं टॉप फाइव ईवी कन्वर्जन किट्स के बारे में। तो सबसे पहले नंबर पर आती है Bosch E XL E kit. पहले नंबर पर इसीलिए क्योंकि इस किट में पावर बहुत ही ज़्यादा है। ये ईवी किट 50 से लेके 300 किलोवाट के आउटपुट को सपोर्ट करती है और 1000 से लेके 5000 एनएम का टॉर्क ड्राइव शाफ्ट तक ट्रांसफर कर सकती है, जो किसी भी नॉर्मल व्हीकल के लिए काफ़ी ज़्यादा पावर है। ये ईवी किट बड़े व्हीकल्स के लोड्स को भी आराम से हैंडल कर सकती है। इस किट का जो आर्किटेक्चर है वो भी 800 वोल्ट्स को आराम से सपोर्ट कर सकता है। तो अगर देखा जाए ये ईवी किट हैवी व्हीकल्स के लिए ही ज़्यादा सूटेबल है। इस किट का प्राइस आप दो से तीन लाख रुपए के बीच में एक्सेप्ट कर सकते हैं। दूसरी ईवी कन्वर्जन किट है लूप मोटो की तरफ से, जो कि most of the Indian popular cars में आराम से फिट हो जाएगी। इस किट की जो मैक्सिमम ड्राइविंग रेंज है वो आप 180 किलोमीटर तक एक्सेप्ट कर सकते हैं 80 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड के साथ। इस किट का जो स्टार्टिंग प्राइस है वो तीन से पाँच लाख रुपए के बीच में रह सकता है। थर्ड ईवी किट आती है आपकी ई ट्रायो कंपनी की तरफ से, और ये किट भी exact most of the popular सभी कार्स के अंदर आराम से इंस्टॉल हो जाएगी। कंपनी ये क्लेम करती है कि जो ईवी किट ईवी 180 के नाम से अवेलेबल है, मैक्सिमम 48 आवर्स के अंदर ही आपकी कार में इंस्टॉल कर दी जाएगी। और इस किट का जो स्टार्टिंग प्राइस है वो आप मिनिमम 4 लाख के आसपास एक्सेप्ट कर सकते हैं। फोर्थ ईवी किट है आपकी भारत ईवी किट प्रोवाइडर्स की तरफ से। ये ईवी किट आपकी स्पेशली मारुति की सेडान और हैचबैक कार्स के लिए ही डिजाइन की गई है। ये किट भी ए आर ए आई और आई सी ए टी अप्रूव्ड है। इस किट की जो कॉस्ट है वो 5 लैक्स के आसपास एक्सेप्ट कर सकते हैं। अब लास्ट नंबर पर इलेक्ट्रिक किट आती है Rex Nemo electric car conversion की तरफ से। इनके पास भी मोस्ट ऑफ द सभी पॉपुलर कार्स के लिए ईवी कन्वर्जन की फैसिलिटी अवेलेबल है और विंटेज कार्स का ईवी कन्वर्जन भी इनके पास किया जाता है। इलेक्ट्रिक कन्वर्जन की जो कॉस्ट है वो सबसे ज़्यादा डिपेंड करती है बैटरी पैक पर। आपको जितनी ज़्यादा ड्राइविंग रेंज चाहिए होगी कॉस्ट भी उतनी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। और एक फैक्टर और भी है जो कि ईवी कन्वर्जन को थोड़ा अफेक्ट कर सकता है। अगर आपकी कार मार्केट की पॉपुलर कार्स में से एक नहीं है तो उसके लिए रेट्रोफिट और अदर कंपोनेंट्स को अलग से डिजाइन किया जाएगा, जिससे ईवी कन्वर्जन की कॉस्ट भी बढ़ सकती है।
ईवी किट्स आपको मार्केट में और भी मिल जाएंगी, पर आपको ध्यान रखना है कि वो आरटीओ से अप्रूव्ड ही होनी चाहिए और आपकी कार में आराम से फिट भी हो सकती हो। इसके बाद आपको एक ईवी कन्वर्जन डीलर को फाइंड आउट करना है और आपको अपनी सारी नीड्स जो भी आप कार से चाहते हैं वो उन्हें बतानी है और फिर सारे ही प्रोसेस की कंफर्मेशन आपको उन लोगों से लेनी होगी। ईवी किट आप जहां से भी इंस्टॉल कराएं वो सर्टिफाइड जगह से ही कराएं, क्योंकि वो लोग ही कार के ईवी कन्वर्जन को आरसी पर अप्रूव्ड करवाकर आपको दे सकते हैं, जिसके बाद आप अपनी कार को लीगली पूरे इंडिया में आराम से ड्राइव कर सकते हैं। जो ईवी किट प्रोवाइडर्स हैं वो लोग भी मोस्ट ऑफ द सभी लोग ईवी कन्वर्जन का काम भी करते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि जहां भी आप इंस्टॉल कराएं वो सर्टिफाइड इंस्टॉलेशन और अच्छी रेट्रोफिटमेंट आपको ऑफर करें। तो अगर आप लोगों को पूरा प्रोसेस समझ आ गया हो तो आप भी नीचे वाले सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।